नमस्कार दोस्तों, SS Engineering में आपका स्वागत है। मैं प्रदीप साहू। दोस्तों, हमने अपनी फर्स्ट वीडियो में बात की थी thermocouple कितने टाइप्स के होते हैं, उनका वर्किंग प्रोसेस क्या होता है एंड thermocouple temprature tips के टाइप्स के अकॉर्डिंग टेम्परेचर रेंज कितना होता है। और साथ में हमने ये भी जाना था कि किस टाइप्स के thermocouple कॉमन होते हैं। एंड सेकेंड पार्ट में हम बात करेंगे हाई टेम्परेचर में यूज होने वाले thermocouple के बारे में। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे हाई टेम्परेचर वाले एप्लीकेशन में यूज होने वाले thermocouple के बारे में। दोस्तों, पहले नंबर पे है एन टाइप thermocouple. दोस्तों, N type thermocouple high temperature वाले एप्लीकेशन में यूज किया जाता है। इसका जो टेम्परेचर रेंज होता है वो दो सौ सत्तर डिग्री सेल्सियस से लेकर तेरह सौ डिग्री सेल्सियस तक होता है। उसके बाद एस टाइप thermocouple. दोस्तों, एस टाइप thermocouple इसका यूज हाई टेम्परेचर वाले एप्लीकेशन के लिए किया जाता है। इसका टेम्परेचर रेंज पचास डिग्री सेल्सियस से लेकर सत्रह सौ पचास डिग्री सेल्सियस तक होता है। उसके बाद है आर टाइप thermocouple. दोस्तों, आर टाइप thermocouple और एस टाइप thermocouple दोनों सेम टेम्परेचर रेंज के होते हैं एंड दोनों का यूज हाई टेम्परेचर वाले एप्लीकेशन के लिए किया जाता है। Wide range thermocouple high temperature range के लिए काफ़ी यूजफुल होते हैं, जो कि दो सौ डिग्री सेल्सियस से लेकर दो हज़ार डिग्री सेल्सियस तक हो सकते हैं। फास्ट रिस्पॉन्स, thermocouple बहुत ही फास्ट रिस्पॉन्स टाइम के साथ वर्क करते हैं, जिसमें से कुछ माइक्रोसेकेंड तक ही रिस्पॉन्स टाइम होता है। Durable, thermocouple mechanical shocks, vibration और हाई प्रेशर को ईजिली सहन कर सकते हैं, इसीलिए ये ड्यूरेबल होते हैं। स्मॉल एंड कॉम्पैक्ट, thermocouple का साइज छोटा और कॉम्पैक्ट होता है, जिससे कि ये आसानी से फिट हो जाते हैं और इन्हें इंस्टॉल करना भी काफ़ी आसान होता है। Wide range of application, thermocouple के वाइड टेम्परेचर रेंज की वजह से इन्हें बहुत सारे एप्लीकेशन में यूज किया जाता है, जैसे कि industrial process, automotive, aerospace, medical equipment और लाइब्रेरी एक्सपेरिमेंट्स वगैरह में। ईजी टू यूज, thermocouple बहुत ही सिंपल और इजी तरीके से यूज होते हैं और इन्हें कैलिब्रेट करना भी काफ़ी इजी होता है, इसलिए इन्हें वाइड रेंज ऑफ एप्लीकेशन में यूज किया जाता है। दोस्तों, thermocouple एक टाइप का टेम्परेचर रेंज है जो दो डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट से टेम्परेचर को गैस करता है।
बात करते हैं thermocouple के डिसएडवांटेज के बारे में। हालांकि दोस्तों thermocouple के डिसएडवांटेज ना के बराबर होते हैं, बट इसके कुछ बेसिक पॉइंट्स हैं जिसका जानना काफ़ी इम्पोर्टेंट है। जैसे कि दोस्तों thermocouple के डिफरेंट डिफरेंट टाइप के होते हैं, जिनमें से कुछ की एक्यूरेसी काफ़ी हद तक कम होती है, इसलिए आपको अपने यूज के अकॉर्डिंग राइट टाइप्स का thermocouple यूज करना चाहिए। टेम्परेचर रेंज, हर एक thermocouple के लिए एक फिक्स टेम्परेचर रेंज होती है। अगर आप टेम्परेचर रेंज से ऊपर इनका यूज करते हैं तो एक्यूरेट टेम्परेचर मिलना इम्पॉसिबल हो जाता है। मॉइस्चर, thermocouple temprature tips को मॉइस्चर वाली जगहों पर नहीं रखना चाहिए। अगर आप thermocouple temprature tips को मॉइस्चर वाली जगहों पर रखते हैं तो टेम्परेचर रेंज जो होती है वो आपकी माइनस डिग्री शो करेगा एंड उसमें वाइब्रेशन भी काफ़ी ज़्यादा होगा एंड मॉइस्चर की वजह से एक्यूरेट टेम्परेचर नहीं मिल पाएगा। यूज, thermocouple temprature tips को रिसिप्टिकल होल्डर में ईजिली तरीके से लगाना चाहिए। मैंने अक्सर करके कुछ लोगों को देखा है कि वो काफ़ी फोर्स के साथ टेम्परेचर टिप्स को रिसिप्टिकल होल्डर में फिट करते हैं, बट ऐसा करने से टेम्परेचर टिप्स डैमेज हो जाते हैं, जिससे रिसिप्टिकल होल्डर के जलने एंड डैमेज होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसलिए आप कभी भी टेम्परेचर टिप्स को रिसिप्टिकल होल्डर में ईजिली तरीके से ही फिट करें। तो I hope दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि मेरी यह वीडियो आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thanks for watching my video.